Hello guys and hope you all are doing well. मैं हूं आप लोगों का होस्ट एंड दोस्त पुनीत और आज हम लोग कंपैरिजन करने वाले हैं सदी के दो महान फोटोग्राफी वीडियोग्राफी कैमरास के बीच में। So Canon R six Mark two mirrorless new camera Canon का और सोनी का A seven M four, दोनों ही लगभग सेम यानी दो ढाई लाख रुपए की प्राइस रेंज में देखने वाले कैमराज हैं मार्केट के अंदर और दोनों ही बहुत पॉपुलर कैमराज हैं फोटोज़ और वीडियोस के लिए। आज की वीडियो जो है वो डेडिकेटेड कंपैरिजन है इन दोनों के बीच में आपको कौन सा कैमरा लेना चाहिए। मैं दोनों के मेजर फीचर्स के बारे में बात करूंगा और आप डिसीजन ले पाएंगे उसके बाद कि हम इनमें से कौन सा एक राइट चॉइस रहेगा आपके लिए फोटो और वीडियो शूट करने के लिए। स्टार्ट करते हैं बिना वक्त गवाए, चलिए शुरू करते हैं गाइस, लेट्स गेट स्टार्टेड। तो सबसे पहले कुछ फीचर्स की बात करता हूँ, मेजर फीचर्स के बीच में डिफरेंसेस बताता हूँ मैं आपको। तो सोनी का जो कैमरा है वो लॉन्च हुआ था अक्टूबर 2021 में और इंडिया में जो है वो जनवरी से जो है वो 2022 से आना स्टार्ट हो गया था ए सेवन फोर। और जो आर सिक्स मार्क टू है वो रिसेंटली इंट्रोड्यूस हुआ था 2022 नवंबर में और जनवरी 2023 से ये मिलना मार्केट में स्टार्ट हुआ था। दोनों ही ऑलमोस्ट नए कैमराज हैं और इन दोनों के बीच में जो मेजर, मैं सबसे पहले रेजोल्यूशन और सेंसर के बीच में डिफरेंस बताऊंगा। तो जो ए सेवन एम फोर है वो 33 मेगापिक्सल के रेजोल्यूशन में आता है, whereas Canon R six Mark two जो है वो 24 मेगापिक्सल के रेजोल्यूशन में देखने को मिलता है। तो अगर आप मेगापिक्सल वाइज देखेंगे तो A seven four has a better megapixel, better resolution. अगर मैं एक्चुअली मैं फोटोज़ के भी आपको you know comparison दिखाऊं स्क्रीन पे तो you will notice के सेवन फोर के जो फोटोज़ हैं वो Canon R six Mark two से बेटर नजर आएंगे। रीजन because of 33 megapixel का सेंसर हमें यहाँ पे देखने को मिलता है और कैनन में हमें जो है 24 मेगापिक्सल का रेजोल्यूशन देखने को मिलता है। तो फोटोज में of course Sony has a better opportunity to shoot photos and दोनों ही कैमराज लो लाइट सेंसिटिव है बहुत। कैनन आर सिक्स का जो I S O है वो 100 से स्टार्ट होता है और 1,24,000 तक जाता है। सोनी का जो I S O है वो 100 से स्टार्ट होता है और 51,200 तक नेटिव I S O हमें देखने को मिलता है। दोनों के बहुत अच्छा I S O performance है। सोनी में अगर आप फोटो करते हैं 10,000, 11,000 I S O, 12,000 I S O पे शूट कर सकते हो। इवन कैनन में भी इतने I S O तक आप आंख बंद करके शूट कर सकते हो। एक जो एडवांटेज मुझे सोनी का लगता है दैट इज फॉर माउंट का, क्योंकि सोनी में हमें ई माउंट देखने को मिलता है, कैनन में आर एफ माउंट देखने को मिलता है। कैनन ने अभी रिसेंट अपडेट के बाद से जितने भी थर्ड पार्टी लेंसेज का सपोर्ट है वो कैनन में बंद कर दिया है। आप आइदर आर एफ लेंस लगा सकते हो और आइदर अडेप्टर लगा करके कैनन के अपने जो पुराने वाले लेंसेज थे ई एफ वो माउंट कर सकते हो। बट सोनी में ऑलरेडी आपको लेंसेज के बहुत ऑप्शंस अवेलेबल हैं। नेटिव तो आपको बहुत सारे मिलते हैं, पर थर्ड पार्टी इज ऑल्सो आपको बहुत सारे लेंसेज मिल जाते हैं जो इस पे माउंट करके फोटो और वीडियो में यूज़ किए जा सकते हैं। डिस्प्ले की बात करूं तो दोनों के display resolutions almost sort of same है। फ्रेम रेट में बात करूं तो Canon R six Mark two है, इसमें एक अच्छी चीज़ ये मिलती है कि इसमें जो है अभी 12 F P S continue shooting देखने को मिलती है मैकेनिकल शटर के साथ में, और विदाउट मैकेनिकल मतलब अगर आप इलेक्ट्रॉनिक शटर पे चले जाते हो तो ये कैमरा 40 एफ पी एस का कंटिन्यू जेपैक पे बर्स्ट शूट कर सकता है। तो कंटिन्यू शूटिंग में Canon has a lot of advantage compare to Sony, but Sony में आपको मैकेनिकल शटर और इलेक्ट्रॉनिक शटर दोनों पे ही जो है वो 10 F P S continue shoot का ऑप्शन मिलता है। दोनों का ही ऑटो फोकस कमाल का है। इस बार कैनन ने जो नया ऑटो फोकसिंग सिस्टम यूज़ किया है अपना, वो काफ़ी बेटर हो गया है। आई ऑटो फोकस और वो हर एक चीज़ प्रॉपरली ट्रैक करता है। सोनी का तो ऑटो फोकस के जवाब ही नहीं है। ए सेवन एम फोर का जो ऑटो फोकस है वो बड़ा ही कमाल का है। ऑटो फोकस में किसी भी टाइप की आपको प्रॉब्लम नहीं देखने को मिलती। दोनों ही कैमरास के ऑटो फोकस बेटर हैं, बट अगर आप बोलोगे किसका सबसे फास्ट है तो I think Sony का सबसे फास्ट है अभी भी auto focus compare to Canon. But दोनों के अब जो फोकसिंग सिस्टम है वो यूज़ किए जा सकते हैं फोटो और वीडियो किसी भी सिचुएशन में विदाउट एनी प्रॉब्लम। नाउ ये थे कुछ फोटोग्राफी स्पेक्स, आपको एक स्क्रीन पे सैम्पल्स भी नज़र आ रहे होंगे फोटोज़ में। मेरे को लगता है कि अगर आप मैं हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड बोलूँ तो Sony A7IV को जाएगा, रीज़न because photo में इसका जो रिस्पॉन्स है वो काफ़ी अच्छा हमें देखने को मिलता है। अपनी वीडियो में कुछ इस टाइप का सिनेमैटिक टेक्स्ट, इस टाइप का सिनेमैटिक टेक्स्ट और इस टाइप का सिनेमैटिक टेक्स्ट चाहते हो, इसके साथ साथ में लाइसेंस म्यूजिक और जो है वो एस एफ एक्स चाहते हो अपने वीडियोस के लिए, इसके साथ साथ में कुछ सिनेमैटिक ट्रांजिशंस और एज वेल एज अपनी वीडियो के बी रोल्स के लिए स्टॉक फुटेजेस चाहते हो, तो मैं आपको एक वेबसाइट रिकमेंड कर सकता हूँ जिसका नाम है Motion Array. Motion Array एक वन स्टॉप सोल्यूशन है कंटेंट क्रिएटर्स, वीडियोग्राफर्स और एडिटर्स के लिए, जहां से आप हर एक चीज डाउनलोड कर सकते हो। एक वन स्टॉप सोल्यूशन क्यों है? क्योंकि यहाँ पे आपको म्यूजिक से लेकर के स्टॉक फुटेजेस, स्टॉक फोटो से लेकर के एनिमेटेड थ्री डी टेक्स्ट और इसके साथ साथ में थ्री डी ग्राफिक्स भी देखने को मिलते हैं। ये one of the best website है जो आपको हर एक चीज ऑफर करती है और इसकी पेरेंट कंपनी जो है वो आर्टलिस्ट और आर्ट ग्रिड है। तो जो भी स्टॉक फुटेजेस दिखेंगे और जो म्यूजिक आपको दिखेगा वो आर्टलिस्ट या फिर आर्ट ग्रिड से कंबाइन होकर के आपको यहाँ देखने को मिलता है। तो जो स्टॉक फुटेजेस है, म्यूजिक है, एस एफ एक्स है, वो काफी ज्यादा प्रीमियम क्वालिटी के इस प्लेटफॉर्म पे देखने को मिलते हैं। इसका ईयरली सब्सक्रिप्शन काफी अफोर्डेबल है, स्क्रीन पे दिख रहा होगा आपको कितने का इसका सब्सक्रिप्शन पड़ता है। मेरे लिंक से अगर जाकर के रजिस्टर करेंगे तो एक महीने तक आप इसको फ्री में यूज कर सकते हो। मैं इस प्लेटफॉर्म को काफी टाइम से यूज कर रहा हूँ, ये मेरी वीडियो एडिटिंग को जो है वो स्केल अप कर देता है। If you want to try then definitely check out through my link. Yearly और मंथली सब्सक्रिप्शन पे बेस्ड ऑन इसका प्लेटफॉर्म हमें देखने को मिलता है। बॉडी एर्गोनॉमिक्स की बात करूं तो दोनों ही कैमरास काफी अच्छी बॉडी एर्गोनॉमिक्स में आते हैं। वेट ऑलमोस्ट सेम है, पंद्रह पंद्रह बीस बीस ग्राम का फर्क है बॉडीज के बीच में, तो ज़्यादा कोई मेजर डिफरेंस नहीं है वेट के अंदर, दोनों almost same sort of weight में देखने को मिलते हैं। एर्गोनॉमिक वाइज अगर आप देखोगे तो शायद कैनन का कैमरा आपको ज़्यादा बेटर फील होगा, रीजन because of इनकी ग्रिप ज़्यादा बड़ी बनाई है और ज़्यादा होल्ड करने में कंफर्टेबल फील होती है compare to Sony camera, because Sony cameras की थोड़ी सी ग्रिप हमेशा छोटी ही रहती है और अगर आपके बड़े हाथ हैं तो शायद आपको कैनन का कैमरा ज़्यादा कंफर्टेबल लगेगा यूज़ करने में, वीडियोज़ बनाने में, फोटो शूट करने में। वेरेज सोनी थोड़ा सा अनकंफर्टेबल हो जाता है, आप केज वेज लगा करके इसको बढ़िया कर सकते हो, बट वैसे साथ में जो ग्रिप है वो डिसेंट सॉर्ट ऑफ हमें ग्रिप में देखने को मिलता है। नाउ हम लोग बात करते हैं बैटरी लाइफ की। दोनों कैमरास की बहुत ही रिसेंट बैटरी है, बट अगर मैं फ़ोटो और वीडियो में बैटरी को विनर दूंगा तो वो सोनी को दूंगा, because Sony की बैटरी जो है वो काफ़ी लंबी चलती है। वीडियो में लगभग एक घंटा बीस मिनट चल जाती है, कैनन जो है वो ऑलमोस्ट 45 मिनट के आसपास कंटिन्यू रोलिंग टाइम दे देता है आपको। और फोटोज़ में तो बैटरी का प्रॉब्लम होता ही नहीं, देखो फोटो में कोई बैटरी का प्रॉब्लम नहीं होता, हमेशा वीडियो में होता है। तो कैनन की वीडियो में बैटरी लाइफ बहुत कम है कंपेयर टू सोनी की बैटरी लाइफ बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है। प्लस आप टाइप सी पोर्ट को यूज़ करके और क्रॉस सप्लाई भी दे सकते हो, साइमल्टेनियसली पावर दे करके और कैमरे को ऑन कर सकते हो। ये भी सोनी कैमरा में हमें एडवांटेज देखने को मिलता है। तो ये कुछ बेसिक बॉडी को लेकर के एडवांटेज हो गया। अब हम बात करते हैं वीडियो स्पेक्स के बारे में। वीडियो स्पेक्स के बारे में बात करें तो सोनी का जो ए सेवन फोर है वो four K sixty frame ten bit record कर सकता है और full H D one twenty frame ten bit कर सकता है। सेम एज कैनन भी four K sixty ten bit record कर सकता है, बट आपका जो फुल एच डी में 180 फ्रेम तक का, मतलब 180 फ्रेम तक आप स्लो मोशन के अंदर जा सकते हैं। एक जो चीज़ कैनन में आपको एडवांटेज मिलेगा कि क्रॉप नहीं होता सेंसर। अगर आप इससे वीडियो बना रहे हैं तो फुल फ्रेम पे फोर के सिक्सटी और वन एट्टी फ्रेम पे वीडियो बनती है। वन बाय वन की क्रॉपिंग जो स्टैंडर्ड रहती है वो रहती है। बाकी सोनी में जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम मुझे देखने को मिलती है that is कि आप फोर के सिक्सटी पे जैसे ही जाओगे तो आपका sensor A P S C mode पे क्रॉप हो जाएगा और C M S four K full H D one twenty करेंगे तो कैमरा जो है वो सुपर थर्टी फाइव फॉर्मेट यानी A P S C mode पे क्रॉप हो जाता है। तो क्रॉप को लेकर के एक जो कॉमन बेसिक जो दिक्कत आती है वो आती है सेवन एम फोर के साथ में। बाकी आर सिक्स के जो वीडियो फीचर्स हैं मार्क टू के वो ज़्यादा बेटर साउंड करते हैं compare to A seven four. But अगर मैं ऑन टेबल बात करूं तो डायनामिक रेंज एस लॉग के अंदर आप सोनी ए सेवन फोर की बेटर नज़र आएगी कंपेयर टू कैनन। और ऑफकोर्स दोनों ही कैमराज में हमें हीटिंग की थोड़ी थोड़ी प्रॉब्लम देखने को मिलती है। ए सेवन फोर भी शूटिंग के टाइम पे आउटडोर में हीट करता है, Canon R six mark two भी शूटिंग के टाइम पे आउटडोर में हमें हीट करता हुआ नजर आता है। तो दोनों में हीटिंग की थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हमें नजर आती है। मेमोरी कार्ड स्लॉट में सोनी में आपको एक C F express type A card slot मिलता है, एस डी कार्ड स्लॉट मिलता है, ड्यूअल स्लॉट है बेसिकली। तो एक स्लॉट में केवल एस डी लगेगा, दूसरे स्लॉट में रिवर्स कंपैटिबिलिटी है। कैनन में हमें जो है वो एक जो है वो C F express type B card slot मिलता है और एस डी कार्ड स्लॉट मिलता है। रिवर्स कंपैटिबल कार्ड नहीं है, दोनों इंडिविजुअल कार्ड है जिन्हें इंडिविजुअली यूज किया जा सकता है। तो दोनों ही cameras are very good in terms of shooting photos and videos. Screen पे जितने भी आपने अब तक एस लॉग वाले और सी लॉग वाले सैम्पल्स देखे हैं उन्हें मैंने कलर ग्रेड किया है मेरी मास्टर लट्स को यूज़ करके, जिनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो जा करके ज़रूर चेकआउट कर लेना। तो देखो फोटो और वीडियो के हिसाब से ऑलराउंडर कैमरा लेना है तो मेरे हिसाब से A seven four is still a good choice. But अगर आपको फोटो में थर्टी थ्री मेगापिक्सल नहीं चाहिए, ट्वेंटी फोर मेगापिक्सल से काम कर सकते हो और वीडियो में क्रॉप नहीं चाहिए, तो फिर कैनन का जो आर सिक्स मार्क टू है it's a great choice to have in your bag. दोनों ही कैमरास के लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। मेरे वीडियो एडिटिंग का जो कोर्स चल रहा है उसके लिंक भी, और साथ साथ में लट्स के और मेरे कलर ग्रेडिंग और वीडियो फिल्म मेकिंग के कोर्स के लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। जाकर के चेकआउट कर लीजिए कैमरास को भी और मेरे डिजिटल एसेट्स को भी। Thank you so much guys for watching this. Stay tuned and keep shooting.